आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें दिए गए ऑप्शंस को देखकर बताना है कि वल्नरेबल स्पीशीज़ के लिए हम इनमें से कौन सा करेक्ट कह सकते हैं। तो ये तो हमें पता ही है कि पिछले कुछ समय में हमारे अर्थ की जो BOLOGY है उसमें तेज़ी से लॉस हो रहा है, या हम कह सकते हैं कि जो स्पीशीज़ रिचनेस हमारे बायोस्फीयर में प्रेजेंट है, हमारी एक्टिविटीज़ की वजह से, एंथ्रोपोजेनिक चेंजेस की वजह से या ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से हम कह सकते हैं कि ये डिक्लाइन हो रहे हैं। यानी कई सारी ऐसी स्पीशीज़ हैं हमारी BOLOGY का जो हिस्सा है जो कि आने वाले समय में अर्थ से डिसअपियर होने का या एक्सटिंक्शन का थ्रेट फेस कर सकती हैं। इस तरह से उनकी पॉपुलेशन हमारी एक्टिविटीज़ की वजह से एडवर्सली अफेक्ट हुई है। तो ऐसे में इस BOLOGY लॉस के रेट को कम करने के लिए या एक्सटिंक्शंस को प्रिवेंट करने के लिए हमें BOLOGY CONSERVATION के लिए कई स्टेप्स लेने पड़ते हैं। और CONSERVATION करने में जो पहली सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है BOLOGY लॉस के जो रीजंस हैं, जो मैकेनिज्म है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन हमारे पास होनी चाहिए। और इसके लिए IUCN हमारे पास एक ऐसी अथॉरिटी है, एक ऐसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि रेगुलर टाइम इंटरवल्स पे रेड डेटा बुक नाम की एक पब्लिकेशन करता है। International Union for CONSERVATION of Nature, IUCN का फुल फॉर्म है। और इस रेड डेटा बुक में हमें एक रेड लिस्ट मिलती है जिसके अंदर एक कॉम्प्रिहेंसिव इन्वेंटरी होती है थ्रेट फेस करने वाली सारी स्पीशीज़ की और इनके CONSERVATION स्टेटस की। तो मेनली जो हमारे ये रेड लिस्ट है इसमें सेवन कैटेगरीज में हम थ्रेटेंड स्पीशीज़ को डिवाइड करते हैं, लेकिन सबसे पहले जो हमारे पास कैटेगरी आती है वो आती है लीस्ट कंसर्न की। अब जैसे हमें नाम से ही पता लग रहा है, लीस्ट कंसर्न का मतलब है कि कोई सिग्निफिकेंट चैलेंज पिछले कुछ समय में फेस नहीं किया है जिस स्पीशीज़ ने, और अभी हमें उसकी CONSERVATION के बारे में ज़्यादा विजिलेंट होने की या ज़्यादा एक्टिव होने की ज़रूरत नहीं है, तो वो लीस्ट कंसर्न वाली स्पीशीज़ हो गई। इसके बाद में हमारे पास आता है नियर थ्रेटेंड। अब नियर थ्रेटेंड कैटेगरी का मतलब है कि अभी इस समय पर थ्रेट फेस नहीं कर रही है एक्सटिंक्शन का, लेकिन आने वाले कुछ समय में ऐसे चैलेंजेस ये फेस कर सकती हैं जिसकी वजह से ये थ्रेटेंड स्पीशीज़ की कैटेगरी में चली जाएं। अब थ्रेटेंड के अंदर भी अपने आप में तीन कैटेगरीज हैं। कौन सी कौन सी कैटेगरीज? सबसे पहले होते हैं हमारे पास वल्नरेबल। तो वल्नरेबल के बारे में क्वेश्चन में पूछा गया है, और वल्नरेबल जो है थ्रेट की एक ऐसी कैटेगरी है जो कि आने वाले समय में जो स्पीशीज़ एंडेंजर्ड हो सकती हैं उनके लिए हम ये टर्म यूज़ करते हैं। तो एंडेंजर्ड वो हैं जिनकी पॉपुलेशन काफ़ी डिक्लाइन हो गई है। और इसके बाद आती है क्रिटिकली एंडेंजर्ड की कैटेगरी, मतलब जिनकी पॉपुलेशन में अलार्मिंग डिक्लाइन आया है और इतनी एंडेंजर्ड है कि काफ़ी नियर फ्यूचर में ये एक्सटिंक्ट हो सकती हैं अगर CONSERVATION के लिए अप्रोप्रिएट स्टेप्स नहीं लिए गए। तो दो कैटेगरी हमारे पास हो जाती हैं बिना थ्रेट वाली, फिर ये तीन कैटेगरी आती है हमारे पास जो थ्रेट फेस कर रहे हैं, और इसके बाद में finally extinct in the wild, यानी ऐसे प्लांट्स या एनिमल्स जो सिर्फ अब हमें कैप्टिविटी में या कल्टिवेशन में मिलते हैं, और फाइनली टोटल एक्सटिंक्शन, यानी जो हमें कहीं भी अब एक भी स्पेसिमेन नहीं मिल सकता, ना वाइल्ड में ना कैप्टिविटी में। तो यहाँ पर हमसे वल्नरेबल स्पीशीज़ के बारे में पूछा गया, जो कि IUCN की रेड लिस्ट में एक थ्रेट कैटेगरी होती है स्पीशीज़ के लिए। तो इसके लिए कौन सा आंसर सही होगा? सबसे पहले हमें ऑप्शन दिया हुआ है कि जो भी वाइल्ड होती है उन स्पीशीज़ को हम वल्नरेबल कहते हैं, तो ये बात तो सही नहीं है। वाइल्ड में हर कैटेगरी के हमें प्लांट्स और एनिमल्स मिल सकते हैं, इन सभी को वल्नरेबल नहीं कहेंगे हम। उसी तरह से नेशनल पार्क के बारे में लिखा हुआ है, तो नेशनल पार्क एक तरह की इन सिटू CONSERVATION की अप्रोच होती है हमारी, जहाँ पर गवर्नमेंट कुछ फॉरेस्टेड एरियाज़ को लीगल प्रोटेक्शन देती है ताकि यहाँ पूरा इकोसिस्टम, सारे प्लांट्स और एनिमल्स प्रिजर्व हो सकें, और इसमें हमें सिर्फ वल्नरेबल नहीं, अगेन सभी कैटेगरीज की स्पीशीज़ मिलेंगी। यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा। वल्नरेबल मतलब जो एक्सटिंक्शन का डेंजर मीडियम टर्म फ्यूचर में फेस कर सकते हैं। ना तो हम कह सकते हैं कि ज़्यादा लॉन्ग टर्म है, ना ज़्यादा टाइम है इनके पास, ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि थ्रेट की कैटेगरी में तो ये आ ही रही हैं। लेकिन शॉर्ट टर्म भी नहीं कहेंगे, क्योंकि शॉर्ट टर्म में जो एक्सटिंक्शन फेस करेंगे उन्हें हम एंडेंजर्ड या क्रिटिकली एंडेंजर्ड कहते हैं, तो मीडियम टर्म फ्यूचर कहा जा सकता है। क्योंकि लास्ट ऑप्शन में, ऑप्शन डी में हमारा अगेन लिखा है इमीडिएट फ्यूचर में, तो इमीडिएट फ्यूचर में जो एक्सटिंक्ट हो सकते हैं उन्हें हम क्रिटिकली एंडेंजर्ड कहते हैं। वल्नरेबल के लिए ऑप्शन सी, यहाँ पर हम सही आंसर मार्क कर देंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।